बुद्वार को अश्टमी तिथी है और शिव महापुरान की कठा कहती है गणेश पुरान के तरती अध्याय में बढ़नन किया बुद्वार के दिन अगर अश्टमी पड़ जाए तो ऐसी कोई बिमारी नहीं जिसका इलाज ना हो पा कुछ ना कर हरा मूँ गटोड़ी भढ़ दो गोड़ की बति उस-पर और नवर ग्रटी को बहुत भारी बिमारी है का इंसर जया रोग भी है कीड़नी लीवर जो वह उसके खड़ाब हो रहें कोई तकलीब है बस वो कटोरी में मूंग लेकर उसमें गुड की खोडी रखकर पांच बेलपत्र रखकर बुद्वार और अश्टमी थी जिस दिन भगवान ने गनेश जी ने एक राक्षस का संघार करत और कश्व प्रिशीनों को दुरुबा दी थी वो अश्टमी है पहली बार दुरुबा चड़ी थी गनेशी को उसका व्याख्या ना आएगा कथा मूं कटोरी में भरकर गुड की खोडी रखकर गुड की बट्टी पांच बेल पत्र जिसको बहुत बिमारी हो तमा स्वास केड़नी आधिक आधिक बहुत बिमारी हो 21 बार शरीर पर से उतार कर महराजी सीधे हाथ उसमें रखकर नाम कोत्रत खुद का बोलकर और बगवान से गनेशी से बिंती करकर अश्टमीती थी के दिन बुद्वार के दिन जो भी आ रही है वहोग समय के बाद पढ़ रही है उस दिन उस कटोरी नहीं लेना पुरानी कटोरी नहीं लेना कोई कटोरी घर में नहीं हो नहीं कटोरी और उसको गणेशी के मंदिर में पहुचा दीजी गणेशी के मंदिर में पहुचाएं गणेशी के मंदिर में पंडी जी भी बेठे रहे हाथ में मत देना उस कटोरी को भले दर्वाजे पर चोखट पर गणेशी के राइट हैंड की और आपका उल्टा हाथ हो होगा गणेजी का सीधा हाथ होगा तो गणेजी का जो राइट हैंड हो दर्शन करते समय सीधा हाथ इतर आएगा उस हाथ के वहीं पर अर्थाथ जमीन तहीं रख देना पर रखना भूमी महाराजी केसी भी बिमारी होगी अगर चलने में भी तकलीफ हो रही होगी पर का जिन लड़कियों का विवाह नहीं हो रहा जिन बच्चों का विवाह नहीं हो रहा उन बच्चों के विवाह हो जाते हैं मारा जिनका मंदल विवाह नहीं हो रहा शादी नहीं हो रही बहुत परास्त हो गए अशुक सुंदरी वाली जगा पर हल्दी लगा उस हल्दी को लेकर ठोड़ा सा भाग पिपल पर लगा और पीपल के ब्रफच के निक्चे हाथ में हल्दी को लगा ली अश्टमी तिती हो या प्रदोस कर दिना यह दो में से कभी भी कर तक के मंद लगा वो लिखेगा तो Kentucky मिलना है पैइसा परीवार मिलना है यह सक ही वैसा श्री गॉलो मेरा न coefficient नहीं दरहे माराठ जिन बच्छों के नएन था फॉर हो और जो शिवराट्री तक भी शहद का इंतर आदना करते हो बच्चों के वें लगा लाएंद दिया लगा कर उसस की काजल बनाकर काल भैरव का स्मरण करकर उसमें घी मिला कर भैरव अब कर नय नबिंदू को लगाकर वही का जल जमाना प्रहाणद siya मुझे तुर्वा समर्पित करी है ये जो मुझे देगा वो बेभाव प्रक्राप्त policy जीवन में रोग दूर हटेगा जग्द भगवान करते हैं गणे ये तुर्वा बुद्वार के दिन अश्टमी तिफी के दिन जो अश्टमी बुद्वार् fossil रहा है संवर्पित गरिए कोय के पास की सफेद दुर्वा के पास की सफेद गर्वा giving टालीस दुरौा प्रतेग बुद्वार को गाट लगा कर गणेजी को समर्पित करकर बापीश उसाद कर उस दुरुआ को खाली पे आदे गंटे बाद पानी को पईलो बुदवार की बुदवार पाँच बुदवार करना गणेजी को समर्पित करकर चवा चवा कर खाना उदर की प्रॉबलम जो भी मसा अदिक की प्रॉबलम होती है उदर से जुड़ी होती है जिस चीज से जुड़ी होगी पेट की जितनी प्रॉबलम होगी आपको जितनी प्रॉबलम होगी वो सारी पांच बुद्वार करना छटे बुद्व तूर्वा तूर्वा को दूद का मल कर उस चमड़ी पढ गई हो चर्म रोग को गया उस दूद को वो दुरुबा के साथ दूद नहीं भी हो दुरुबा का लिपन शरीप पर कर लें आदे घंटे तक करने पर प्रदोश काल में इसनाम कर लें महराज आपको चर्म रोग में आराम लग जाएगा सफेद चमडी अपने असली रंग में आना प्रारंब हो जाएगा गणेश कुर रही बहुत जगह इंटर्वु दे एक किस दुरवा के 108 बंडल बनाओ उसकी माला बनाओ और देवी के मंदिर में माता जगदंब के मंदिर में अरथात जहां शंकर पारवती पूल परिवार विराजमान हो ऐसे देवी के मंदिर में गणेजी के गले में वो माला अरपन करि और वहीं से एक पुश्प लेकर अपने कमरे में जहां पढ़ते हो फूल को रदीजिये और दूसरे दिने एक्जाम के लिए चले जाएए आपको उसका फल अवश्य मिलेगा अवश्य मिलेगा आप उसमें उत्रिन होंगे फल प्राप्त होगा जैसे ये बेलपत्र होता है शिव को और गणेश को बेलपत्र शमी पत्र समर्पित होता है आपको कथा में बंडन किया था 33 कोटी देवताओं को भले बेलपत्र नहीं चड़ेगा पर 33 कोटी देवताओं को शमी पत्र चड़ता है और उसमें एक गणेजी महाराज और एक बाबा भोलेनाद इन दोनों को शमी समर्पित होता है शमी पत्र समर्पित होता है शिव महापुरान की कथा करती है और गणेज शरीत रपन समन कर रहे हैं जिसके घर में संपरा की कमी पड़ती हो बिमारियां जादा फेल रही हो बहुत कश्ट हो महाराज बहुत जादा दुखी हो महाराज कोई काम नहीं बन रहा बहुत तकलीफ में हो तो शमी पत्र शमी की पत्ती जहां गणेजी का स्थान है वहाँ पर पाँच समी पत्र पाँच समर्पित करें और संकर जी के उपर तीन समी पत्र समर्पित करें बहुत ध्यान देना पाँच समी पत्र जहां गणेजी का स्थाने शिवलिंग में वहाँ समर्पित करें तीन समी पत्र शिवलिंग के उपर समर्पित करें एक समीपत्र शंकर जी की चोखट पर लिफ्ट भाग में जाते समय आपका उल्टा हाथ जब मंदिर से निकलो तो उल्टे हाथ पर लिफ्ट भाग में शंकर जी की चोखट पर समर्पित करें एक समीपत्र और महराज की का दिया जहां लिफ्ट भाग में आपने समीपत्र रख सब्सक्राइब कर देखना अगले साल तक आपका प्यपार कितना चलता है हमको बताना जरूर करके देखो एगा गणेश पुरान का श्यू महा पुरान का ये प्रसंद करिये रहे